Hello and welcome everyone. आज हम पढ़ेंगे क्लास नाइन्थ का if I were you chapter. ये जो कहानी है, इस कहानी की शुरुआत होती है जेरेड से। जेरेड एक प्ले राइटर है। अब प्ले राइटर का मतलब क्या होता है? प्ले राइटर का मतलब ये होता है जो पर्सन नाटक लिखने का काम करता है। आजकल तो हम लोग मूवीज़ या फिर सीरीज़ क्या करते हैं, फ़ोन के अंदर देख लेते हैं, Laptop में देख लेते हैं। पहले ज़माने में लोगों को कहाँ पर जाना पड़ता था? थिएटर में, और लाइव लोग वहाँ पर नाटक करके दिखाया करते थे, तो उसे ही बोलते हैं हम लोग प्ले। और प्ले को जो लिखने का काम करता है उसे बोलते हैं प्ले राइटर। तो जेरेड क्या थे? एक प्ले राइटर थे। इनके घर के अंदर एक इंट्रूडर घुस जाता है, मतलब कि घुसपैठिया आ जाता है। अब ये जो घुसपैठिया होता है, इसको ये तो पता होता है कि इस घर के अंदर एक जेरेड नाम का पर्सन रहता है, बट इसको ये नहीं पता होता कि जेरेड एक प्ले राइटर है। तो अब इस चैप्टर को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, क्या आपके घर में कोई चोर या फिर घुसपैठिया कभी आया है? फटाफट कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके बताइए। ये कोई ऐड नहीं है, आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देनी है। एजुकेशन को इजी और अफोर्डेबल बनाने के लिए हमने एक इंपॉर्टेंट स्टेप लिया है। आपके लिए हमने रेडी करा है स्पेशल कंटेंट जो आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा। इसमें आपको मिलेंगे चैप्टर वाइज टेस्ट पेपर, हर चैप्टर के नोट्स, साथ में कंबाइंड टेस्ट पेपर्स और प्रायोरिटी डाउट क्लियरिंग। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं, सिर्फ और सिर्फ 299 के मेंबरशिप प्राइस में। सब्सक्राइब के साथ में ज्वाइन के बटन पे क्लिक करके आपको ये मेंबरशिप परचेज करनी है। ये प्राइस लिमिटेड टाइम के लिए है। अरे वाह भैया, इतने कम प्राइस में इतनी सारी चीजें, मैं तो अभी मेंबर बन जाता हूं। जो घुसपैठिया होता है उसे ऐसा लगता है कि जेरेड एक मिस्ट्री मैन है। वो कहाँ रहते हैं? वाइल्ड्स ऑफ एसेक्स के अंदर, मतलब कि एक ऐसी सुनसान जगह पर जहाँ पर कोई भी इंसान नहीं रहता और बहुत ही कम लोगों से जेरेड मिलते हैं। और साथ ही में कोई भी उन्हें ऑर्डर देना होता है, कोई भी काम कराना होता है, तो वो फ़ोन के ऊपर ही अपने सारे काम कराते हैं। जो इंट्रूडर घुसा था जेरेड के घर के अंदर वो एक क्रिमिनल था, क्रिमिनल जिसे कि पुलिस पकड़ रही थी, ढूंढ रही थी। तो उसे ऐसा लगता है इंट्रूडर को कि जो जेरेड है, ये जो जेरेड है, इस जेरेड को मैं मार देता हूँ। अब वो ऐसा क्यों कर रहा था, वो जेरेड को क्यों मार रहा था? क्योंकि इंट्रूडर का प्लान ये था कि मैं जेरेड को मार कर उसके घर के अंदर रहूँगा और मैं ये बोल दूंगा पुलिस अगर कभी आएगी या फिर कोई भी पर्सन आएगा कि मेरा नाम तो जेरेड ही है, क्योंकि उसको ऐसा लग रहा था, ये जो इंट्रूडर आया था, कि मैं बहुत ज़्यादा जेरेड से मिलता जुलता हूँ। अब जो जेरेड थे वो फटाफट तैयार हो रहे थे और वो घर घर से बस निकलने ही वाले थे, क्योंकि ड्रेस रिहर्सल उन्हें करवानी थी, जो भी उनके प्ले के अंदर लोग हैं उन्हें। तो उन्होंने अपने बैग को पैक करा था, सारे जो भी ड्रामा के प्रॉप्स होते हैं उन सब के साथ।
जो इंट्रूडर था वो जैसे ही जेरेड को देखता है वो जेरेड को धमकी देने लगता है कि मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, उनको बंदूक दिखाने लगता है और ये भी बोल देता है कि मैं तुम्हें जान से मार कर तुम्हारे घर के अंदर रहूंगा जेरेड, क्योंकि तुम तो बिल्कुल मेरे जैसे ही लगते हो और मैंने तुम्हारे जैसी आवाज़ निकालना भी सीख लिया है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि ये जो इंट्रूडर है इसने काफ़ी ज़्यादा प्लानिंग करी थी और ये सोच समझ के जेरेड के ऊपर अटैक कर रहा था। जो इंट्रूडर था वो जेरेड के ऊपर गोली चलाने ही वाला था, उससे पहले जेरेड उन्हें बोलते हैं अरे अरे रुको रुको। वो बोलता है क्या हुआ जेरेड, तुम मुझे रुकने के लिए क्यों बोल रहे हो? तो जेरेड बोलता है कि सुनो, तुम्हें पता है तुम मुझे मारोगे तो उल्टा तुम्हें ही मतलब एक बहुत बड़ी मुश्किल में फंसना पड़ जाएगा। तो इंट्रूडर पूछता है क्या मुश्किल में फंसना पड़ेगा? तो वो ये बोलता है कि तुम्हें पता है कि मैं भी एक बहुत बड़ा क्रिमिनल हूँ, ठीक है। और वो इंट्रूडर को ये बताता है कि मैं भी एक क्रिमिनल हूँ और एक मर्डरर हूँ, मतलब मैंने भी किसी इंसान को मारा हुआ है और मैं भी एक क्रिमिनल हूँ और मुझे भी पुलिस ढूंढ रही है। अगर गलती से तुमने मुझे मार दिया, जेरेड ने बोला कि इंट्रूडर को कि अगर तुमने मुझे मार दिया और मेरा भेष बदल के तुम रहने लगे तब भी तुम्हें पुलिस पकड़ लेगी और तुम्हें फांसी पर चढ़ा देगी। तो अब जो बेचारा इंट्रूडर था वो फंस गया था। एक तो उसने इतनी मुश्किल से इसके अंदर घर के अंदर घुसा जेरेड के, जेरेड को मारने का प्लान बनाया, उसके जैसी आवाज़ निकालना सीखा इस वजह से कि वो जेरेड बन के रह पाएगा, लेकिन अब उसे पता चला कि उल्टा जेरेड भी एक क्रिमिनल ही था। इस बात को सुनने के बाद इंट्रूडर बेचारा बड़ा कंफ्यूजन में हो जाता है, सोचने लगता है कि भाई अब क्या करूं, मेरा तो सारा प्लान ही फेल हो गया। इस अपॉर्चुनिटी को देखकर जेरेड अपना दिमाग चलाते हैं। वो इंट्रूडर को बोलते हैं कि भाई ऐसा करो, हम दोनों एक दूसरे के दोस्त बन जाते हैं और फटाफट यहाँ से निकलते हैं गाड़ी के अंदर, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं पुलिस यहाँ पर ना आ जाए और वो हमें पकड़ ना ले। जो जेरेड होता है एक डोर खोलता है। जैसे ही वो डोर को खोलता है इंट्रूडर उस डोर के अंदर जाने लग जाता है। जैसे ही वो डोर के अंदर जाता है जेरेड जोर से उसे धक्का देते हैं और उसके पास से गन निकाल लेते हैं। अब ये जो डोर होता है ना, ये पता है किस चीज़ का डोर होता है? एक कबर्ड का डोर होता है। कितनी हंसी की बात है कि जेरेड उसको किसके अंदर बंद कर देते हैं? एक कबर्ड के डोर के अंदर। बिल्कुल ये जो कबर्ड का डोर होता है ना, ऐसा लग रहा होता है जैसे असलियत का दरवाजा होता है। तो जो इंट्रूडर होता है वो उस कबर्ड के अंदर बंद हो जाता है। जेरेड उसे धक्का देकर उसकी जो रिवॉल्वर है उसे भी अपने कब्जे में कर लेते हैं। जेरेड कबर्ड का गेट बंद कर देते हैं, उस रिवॉल्वर को उठा लेते हैं, टेलीफोन के पास जाते हैं और पुलिस को कॉल करते हैं। पुलिस वहां पर आ जाती है और इंट्रूडर को पकड़कर ले जाती है। जेरेड ने जो अपना दिमाग चलाया था उससे उनकी जान भी बच गई और ये जो इंट्रूडर था एक खतरनाक शातिर चोर था, ये भी पकड़ा गया। तो यहीं पर जो हमारा चैप्टर है ये खत्म होता है। काफ़ी इंटरेस्टिंग मज़ेदार चैप्टर था। इस चैप्टर को हमने काफ़ी अच्छे से समझ तो लिया है, लेकिन आप लोग एनसीईआरटी की रीडिंग ज़रूर करना, पूरा चैप्टर ज़रूर पढ़ना, तो आपको और अच्छे से चैप्टर क्लियर हो जाएगा।
आप सबके लिए होमवर्क के लिए क्वेश्चन है कि जेरेड जो था उसने इंट्रूडर को कैसे कर, कैसे कन्वेंस करा कि उसको भी पुलिस ढूंढ रही है। तो उसने क्या बहाना मारा था, क्या वजह बताई थी कि उसको पुलिस क्यों ढूंढ रही है? कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके ज़रूर बताना अगर आपको इस चैप्टर के नोट्स चाहिए। देखो पूरा चैप्टर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है और एग्जाम टाइम पे हमारे पास टाइम भी नहीं होता पूरा चैप्टर पढ़ने का, तो बेटर है कि आप ये नोट्स से ये पूरा चैप्टर रिवाइज कर सकते हो। साथ ही में सैम्पल पेपर आपको मिलेंगे। अब ये सैम्पल पेपर क्या है? देखो सैम्पल पेपर, हमने ये जो पूरा चैप्टर पढ़ा है, इस चैप्टर के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं वो सैम्पल पेपर्स के अंदर होते हैं। लेकिन ये दोनों चीज़ें मिलेंगी कैसे, नोट्स और सैम्पल पेपर? आपको कुछ नहीं करना, सब्सक्राइब के साथ में ज्वाइन का बटन है उस पर क्लिक करके मेंबर बनना है, तो ये दोनों चीज़ें मिल जाएंगी, सैम्पल पेपर, नोट्स और साथ में शाउट आउट। जो भी बच्चा मेंबर बनेगा उसे शाउट आउट भी जरूर मिलेगा। So see you in the next video, bye bye till then. Manu से ज्ञान लेते रहो। Thanks for watching this video. Subscribe करो और मेंबर भी जरूर बनो।